हेलो डियर स्टूडेंट्स, हम बात करते हैं board exam की। board exam हमारे स्टार्ट हो चुके हैं और हम बात कर रहे हैं पेंटिंग सब्जेक्ट की, जिसका कोड है ज़ीरो फोर नाइन। हमारी बुक है पैनारोमिक इंडियन पेंटिंग एंड हमारी एनसीईआरटी बुक भी है, बट हम पहले बात करते हैं पैनारोमिक इंडियन पेंटिंग से। तो हम स्टार्टिंग कैसे करें, कहाँ से हम तैयारी करें, तो उससे हम बात करते हैं। हमारे जो पैना पॉइंट टू रिमेंबर है, हम उससे स्टार्ट करते हैं। हमारा सबसे पहला स्कूल जो है वो है मिनिएचर पेंटिंग। मिनिएचर पेंटिंग में हम पहले देखते हैं कि हमारा जो फर्स्ट स्टार्टिंग है वो है मिनिएचर पेंटिंग। उसमें से हमने जो हमारी बुक्स है वो किससे रिलेटेड है और किसने उसको आ, स्टार्ट किया है, किसने उसे लिखा है, राइटर कौन है, ये हम सबसे पहले ये देखेंगे। तो हमारा मिनिएचर पेंटिंग यूनिट वन से स्टार्ट है। उससे पहले जो हमारा टॉपिक है six limbs of fine arts, ये देखिए, इससे भी हमारे six limbs of Indian painting में जो टोटल हमारा टॉपिक है वो बोला जाएगा षडंग। और जो हमारा उसका श्लोक है षडंग का, रूप भेदा प्रमाणनी भाव लावण्य योजनम सादर्श्य वर्णिका भंग इति चित षडकम। तो ये हमारा टोटल जो श्लोक है उसके हमारे एक एक वर्ड के मीनिंग मैंने जो लिखवाए भी थे आप लोगों को और वो करवाए हुए हैं नोटबुक में, उससे आप तैयारी करेंगे। और जो अभी मैंने बोला ये हमारा हो गया। फिर मिनिएचर पेंटिंग में क्या क्या मेन टॉपिक्स है वो मैं बाद में बताऊंगी। हम बात करते हैं कि पहले हम स्टार्ट कैसे करें, जहां से हमारी तैयारी स्टार्ट है। द राजस्थानी स्कूल, तो राजस्थानी स्कूल में मैंने आपको एक पीडीएफ भी भेजी है जो हमारी इस टाइम लेटेस्ट बुक में पेंटिंग दी गई है कि वो हमारी पेंटिंग आएंगी कौन कौन सी, जो हमारा इस बार का सिलेबस है। आ, मारू रागनी है, तो इसमें मैं ओवरऑल बता रही हूँ, लेकिन जो इस बार पेंटिंग में है वो मैं आपको भेज चुकी हूँ। उसमें मैंने ईयर, आपको जो टेक्निक यूज हुई है, टेक्निक से मतलब है मीडियम, जो सा मीडियम यूज हुआ है। तो आप एक बात ध्यान रखिएगा कि राजस्थान स्कूल से लेके डेक्कन स्कूल ऑफ आर्ट तक हमारा सेम मीडियम है। मीन्स हमारा जो मीडियम यूज हुआ है Tempera water colour on paper, Kabir and Raidas, ये मुगल स्कूल की पेंटिंग है। और अब हम बात करते हैं राजस्थान की, तो राजस्थान में भी आ, हमारा आ, ये tempera water colour on paper, यानी कि हमारा जो मिनिएचर पेंटिंग से लेके और डेक्कन स्कूल ऑफ आर्ट तक हमारा मीडियम सभी में सेम है। तो आप ये ध्यान रखिएगा, अगर लेके राजस्थान स्कूल से और पहाड़ी है, मुगल है और डेक्कन स्कूल ऑफ आर्ट है, तो उसकी पेंटिंग तक आपसे मीडियम अगर पूछा जा रहा है तो आप tempera water colour on paper ही लिखेंगे। उसके बाद में Bengal school of art and modern school of art ये रहा, उसका भी मैंने आपको मीडियम उसका आपका सारा लिखा हुआ है, ईयर लिखे हुए हैं, मैंने सारा आपको सेंड किया हुआ है क्लास पर। उसके बाद में हम देखते हैं जब हमारा ये title, painter and sub school, year and courtesy, courtesy से मतलब है हमारा कि जो हमारा कॉर्टसी है वो है the National Museum New Delhi. जिस टॉपिक का, जिस टाइटल का कॉर्टसी चेंज है उस पर आप निशान लगा लीजिए कि हमारा उस वाले का चेंज है, तो आप उसे अलग से लर्न कर लीजिएगा, ठीक है। तो यानी कि हमारा, हम स्टार्ट कैसे कर रहे हैं, जब हमारा लेके राजस्थान से और हमारा यहाँ तक, यानी कि modern trends in Indian art की लास्ट पेंटिंग तक हमारा पूरा हो जाएगा, तो हमारे हाफ बुक लर्न हो जाएगी। हाफ बुक कैसे लर्न हो जाएगी, क्योंकि हमें हर चीज़ की आ, हमें वो तो करनी ही है कि हमारा जो हिस्ट्री ऑफ मिनिएचर पेंटिंग है, यानी कि डिस्क्रिप्शन, जिस भी टॉपिक के डिस्क्रिप्शन है वो तो हम लर्न करेंगे ही करेंगे, क्योंकि उसमें से बीच में से क्वेश्चन आएंगे। लेकिन जिस भी पेंटिंग का हमारा ये चीज़ें हैं जो हमने मेन टॉपिक्स, यानी कि इतनी चीज़ें हमारा उस पॉइंट टू रिमेंबर में से हमारी लर्न हो चुकी होगी। क्या रह जाएगा, सब्जेक्ट मैटर रह जाएगा एंड डिस्क्रिप्शन रह जाएगा। अब सब्जेक्ट मैटर में से भी हमारे कई सारे वो बनते हैं क्वेश्चन। जैसे मारू अग्नि पेंटिंग है, वो किस तरह की पेंटिंग है, वो वर्टिकल पेंटिंग है, किस में से ली गई है, रागमाला सीरीज से ली गई पेंटिंग है, और वो कहाँ से बिलोंग करती है, तो वो हमारा किस में से लर्न हो चुका है, वो हमारा पॉइंट टू रिमेंबर जो टॉपिक है उसमें से लर्न हो चुका है। और ये बात मैंने पहले भी आपको बताई थी कि जो हमारे क्वेश्चन है वो हमारे एक एक लाइन में से बन सकते हैं। एक चीज़ और हमें देखनी है, जिस भी आपको पेंटिंग का डिस्क्रिप्शन आती है या फिर किसी भी स्कूल की या सब स्कूल की डिस्क्रिप्शन आती है, तो हम उसे अगर किसी पेंटिंग के डिस्क्रिप्शन है और उसमें से हमें ये मांगा है कि name of the painting and artist and medium technique, subject matter and composition, तो उसमें, उसमें हमें पेंटिंग का यानी कि हमें ये सब लिखना पड़ेगा, यानी कि title name and artist and school, period, medium, courtesy. उसके बाद में आता है सब्जेक्ट मैटर। सबसे पहले हम पेंटिंग को सामने रखेंगे। थ्योरी एग्जाम में कभी भी पेंटिंग बनाने के लिए नहीं आती है, ओनली हमारा टाइटल नेम आएगा। कभी-कभी ये होता है कि पेंटिंग का टाइटल नेम ना देके उसमें आपको हिंट दिया जाएगा और आपको पहचानना है उस हिंट से कि वो पेंटिंग कौन सी पूछना चाह रहे हैं आपसे, किसकी डिस्क्रिप्शन हमें लिखनी है, ठीक है। तो ये हमारा पॉइंट टू रिमेंबर से लर्न हो चुका है। सब्जेक्ट मैटर हम पेंटिंग को सामने रखेंगे और तब हम डिस्क्रिप्शन लर्न करेंगे, क्योंकि जो हमारा कलर्स हैं, जो इसके फिगर्स हैं, वो केवल हमारी डिस्क्रिप्शन में वही दी गई है। बैकग्राउंड इज येलो, तो बैकग्राउंड हमारा येलो है, जो पेंटिंग में दिया है इससे अलग कुछ नहीं दिया हुआ है उसमें। और फिगर के बारे में पूछा जा सकता है कि कैमल पर कौ, कौन बैठा हुआ है और उनके हाथ में क्या है। आप डिस्क्रिप्शन पढ़ेंगे, पहली बार रीड करेंगे और सेकंड टाइम जब रीड करेंगे आपको लर्न हो चुका होगा क्योंकि पेंटिंग आपके सामने है। और जब पेंटिंग सामने होगी आपको हिंट वाइज टाइटल आएगा क्वेश्चन में, तो आप अच्छे से पहचान सकोगे कि हमारा वो पूछना क्या चाह रहा है, जो एग्जामिनर है वो हमसे कौन सा क्वेश्चन कर रहा है, कौन सी पेंटिंग पूछ रहे हैं, और आप अच्छे से पहचान पाओगे। अब बात करते हैं कि जैसे रागमाला सीरीज है, ठीक है, वो कहाँ से बिलोंग करती है? वो मेवाड़ से बिलोंग करती है, क्योंकि जो मारू रागनी पेंटिंग है वो आर्टिस्ट है साहिबदीन और वो मेवाड़ सब स्कूल, सब स्कूल क्या है? मेवाड़। एंड स्कूल क्या है? राजपूत मिनिएचर प्लेट क्यों बोला गया है? ये मैं कुछ चीजें हैं बेटा जिसके पास नहीं है क्वेश्चन बैंक वो ले लीजिए, अदरवाइज किसी मैंने नोटबुक में भी लिखवाया हुआ है क्वेश्चन आंसर, वहाँ से देखिए। और जिनके पास नहीं है वो जिनके पास है उनके पास से फोटो ले सकते हैं क्वेश्चन बैंक से। वैसे मैंने पीडीएफ भी भेजी हुई थी इन चीज की, और आपको इजी होगा पीडीएफ से आप तैयारी कर सकते हैं। आ, जैसे हमारा ये है आ, मारू रागनी, तो कहाँ से बिलोंग करती है? मेवाड़ से, ठीक है। चौगान प्लेयर्स जोधपुर। हमारा जो क्वेश्चन है वो एग्जामिनर हमसे क्या पूछना चाह रहे हैं। और एक चीज और, जो आपका ये सब स्कूल है जैसे ये राजस्थान स्कूल ऑफ पेंटिंग है, आप मैंने कई बुक से पढ़कर तब आपको क्वेश्चन सेंड किए थे। जैसे इस वाली बुक में ये नहीं दिया, एनसीईआरटी बुक में दिया है कि राजस्थान स्कूल को राजपूत स्कूल ऑफ आर्ट किसके अकॉर्डिंग बोला गया है, और आप ये नोट कर लीजिएगा, वो आनंद कुमार स्वामी के अकॉर्डिंग बोला गया है। ठीक है, अब इसमें पूछा जा सकता है मेवाड़ स्कूल किसके अंडर में रहा है, इसके जो फेमस किंग है वो कौन रहे हैं, बूंदी स्कूल के कौन रहे हैं, हरा राजपूत। एंड जैसे बुक दी गई है रागमाला सीरीज, वो कहाँ से बिलोंग करती है, अभी मैंने बताया आपको बारह मासा एंड रसिक प्रिया वो कहाँ से बिलोंग करती हैं। तो ये चीज़ें आपको क्वेश्चन बैंक में बहुत अच्छे से दी हुई हैं और किस तरीके से आपको तैयारी करनी है ये मैंने आपको समझाया है। जैसे आपका ये है, आ, ये जो बुक है, अब आप देखिए इसमें ए शस्त्रिका एंड प्रज्ञा पारमिता वो कौन सी कहाँ से बिलोंग करती है, तो इसमें आपका जो राइट आंसर है उसमें से चूज करना है आपको, वो ए सही है, यानी कि वन बुक जो है आपकी वो आपको पाला स्कूल से बिलोंग करती है। कौन सी? एसेस्ट्रा एंड प्रज्ञा पारमिता वो पाल स्कूल से बिलोंग करती है। एंड निजाम उल उलूम कहाँ से बिलोंग करती है? वो है डेक्कन स्कूल से बिलोंग करती है। कल्प सूत्र किससे रिलेटेड है? वो जैन स्कूल से रिलेटेड है। और नियामतनामा वो सेंट्रल मालवा स्कूल से बिलोंग करती है। अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो बेटा आप डायरेक्ट पूछ सकते हो, ठीक है। आगे भी मैं आपको कुछ वीडियोस भेजूंगी। आज के लिए वीडियो इतनी है कि आपको स्टार्ट कैसे करना है और कौन-कौन सा टॉपिक आपको करना है, ठीक है। आपको ओवरऑल बुक करनी है, जो क्वेश्चन आंसर मैंने लिखवाए थे शॉर्ट एंड लॉन्ग, वो सब आपको लर्न करने हैं। आपकी फुल बुक कवर हो जाएगी। कुछ बच्चों का ये कहना था मैम इम्पोर्टेंट बता दीजिए, तो इम्पोर्टेंट बेटा फुल बुक है, क्योंकि आप जब क्वेश्चन देखेंगे आपकी जो बुक है उसके लास्ट में मॉडल क्वेश्चन पेपर दिए हुए होते हैं, आप उसमें देखेंगे कि फुल बुक कवर हो जाती है उसमें। तो आज की वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं हम। ओके, thank you बेटा।